दोस्तों बात करें तो लोग मुझसे पूछते रहते हैं बेस्ट पॉसिबल laptop बताओ, और हालांकि मैंने काफ़ी सारे laptop रिव्यूज़ करे हैं लेकिन वो सब के सब महंगे थे। लेकिन यहाँ पे मैं आप लोगों के लिए 50,000 के अंदर बेस्ट पॉसिबल laptop, और हाँ यहाँ पे मैंने सिर्फ स्पेसिफिकेशन को कंसिडर नहीं किया है, हर यूज़र सेगमेंट को कंसिडर किया है और हर यूज़र के हिसाब से यहाँ पे आपको एक ना एक काफ़ी एक अच्छा laptop मिल जाएगा। थिन एंड लाइट कैटेगरी चाहिए, वो ऑफिस के लिए चाहिए, वो टच स्क्रीन चाहिए या फिर गेमिंग के लिए चाहिए, ऑलराउंडर laptops के बारे में बात करने वाले। तो वीडियो अगर आप लोगों को पसंद आए तो लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। तो सबसे पहले इस लिस्ट में हमारे पास जो laptop है वो है dell का वोस्ट्रो laptop. अब dell की वोस्ट्रो सीरीज की खास बात रहती है ड्यूरेबिलिटी काफी अच्छी है और ऑफिस पर्पस के लिए काफी रिकमेंडेबल laptop होता है। और यहाँ पे आपको इंटेल का 11 जनरेशन कोर i5 processor देखने को मिलता है। यहाँ पे आपको इंटेल के Iris Xe graphic, 8 GB RAM, 1 TB hard drive देखने को मिलती है और 14 इंच का फुल HD display. Laptop देखा जाए काफी सही हो जाता है यहाँ पे, लेकिन एक कमी यह है कि यहाँ पे आपको 1 TB की हार्ड ड्राइव वाला मॉडल देखने को मिलता है, जिससे रहेगा कि आपके laptop की जो परफॉर्मेंस है वो स्लो हो सकती है। लेकिन इसके साथ ही यहाँ पे एक और मॉडल आता है जिसके अंदर आपको राइजन प्रोसेसर देखने को मिलता है और वहाँ पे 256 GB की SSD। तो अगर ऑफिस यूज के लिए चाहिए वोस्ट्रो सीरीज काफी अच्छी। इवन यहाँ पे आपका हो सके तो आप राइजन वाला चूज करना, वहां पे आपको SSD का काफी अच्छा सपोर्ट देखने को मिल रहा है। और इसी के साथ ही यहाँ पे एक थिन एंड लाइट कैटेगरी में एक अविटा कंपनी है, उसका भी काफी अच्छा laptop है जो कि है Avita Liber V14 laptop. और इस laptop के अंदर बात करते हैं यहाँ पे आपको इंटेल का U series का प्रोसेसर देखने को मिलता है जो कि 10 जेन का प्रोसेसर है, 8 GB की रैम है, 512 GB की SSD है, 14 इंच का फुल HD display है और काफी सारे लेटेस्ट फीचर देखने को मिलते हैं। और खास बात laptop की लगभग आपको 40,000 में देखने को मिल जाता है और 40,000 के प्राइस पॉइंट में यहाँ पे आपको काफी अच्छी स्पेसिफिकेशन देखने को मिलती है। लेकिन अगर आपको बिलो 50,000 में एक थोड़ा सा एक ऐसा laptop चाहिए जो थिन एंड लाइट भी रहे और इसके साथ साथ परफॉर्मेंस भी अच्छी रहे, यहाँ पे Xiaomi के Mi Notebook, जी हाँ Mi Notebook काफी अच्छे हो जाते हैं ऑप्शंस। यहाँ पे 50,000 के कम प्राइस में आपको इसके अंदर आपको एक इंटीग्रेटेड कैमरे वाला भी ऑप्शन देखने को मिलता है। इसके साथ साथ Mi Notebook के अंदर i5 processor के साथ आपको एक इंटीग्रेटेड ग्राफिक कार्ड वाला भी ऑप्शन है। साथ ही साथ एनवीडिया का जो MX250 GP वाला जो ऑप्शन होता है ना वो भी यहाँ देखने को मिल रहा है, वो भी 50,000 की रेंज में। ओवरऑल laptop काफी अच्छे, यहाँ पे प्लास्टिक का थोड़ा ज्यादा यूज किया गया और एक इंपॉर्टेंट चीज है कि यहाँ पे जो कीबोर्ड होता है वो बैकलिट नहीं होता। अदरवाइज ये laptop भी काफी सही है अगर आपको थिन एंड लाइट में थोड़ी सी अच्छी परफॉर्मेंस वगैरह चाहिए तो। लेकिन अगर मैं आप लोगों को बताऊं बेस्ट पॉसिबल laptop अगर 50,000 में लेना है ना तो यहाँ पे मेरी प्योर रिकमेंडेशन होगी Asus का VivoBook Ultra। 10 generation Core i5 के साथ चलता है, 8 GB RAM है, 1 TB की SSD के साथ आपको देखने को मिलता है। ये 14 इंच की स्क्रीन के साथ फुल HD display के साथ आता है। साथ ही साथ यहाँ पे आपको जो फिंगरप्रिंट स्कैनर होता है ना उसका भी सपोर्ट देखने को मिलता है। और 50,000 रुपीज के अंदर एक काफी वेल बिल्ट और काफी रिकमेंडेबल laptop हो जाता है। लेकिन वहीं बात करें अगर आपको करनी है गेमिंग तो यहाँ पे 50,000 रुपीज के अंदर HP का पवेलियन Ryzen 5 वाला एक स्पेशल laptop है। Ryzen 5 processor के साथ आता है, लेकिन इसमें Nvidia का GTX 1650 graphic card है, 8 GB RAM है, 1 TB की हार्ड ड्राइव है। हार्ड ड्राइव इसका सबसे वीक पॉइंट है।
50,000 रुपए में आप इसमें गेमिंग का मजा ले सकते हैं, लेकिन हार्ड ड्राइव इसको स्लो बना सकती है। SSD वाला ऑप्शन है लेकिन वो काफी महंगे है, और इसके अंदर जो 1 TB की हार्ड ड्राइव है वो अपग्रेडेबल है, तो आप अगर SSD से अगर अपग्रेड कर लेते हैं वहां पे आपको काफी बड़ा बूस्ट मिल सकता है। लेकिन 50,000 रुपए के अंदर किसी को गेमिंग करनी है ना, HP Pavilion का जो गेमिंग laptop है ना यहाँ पे काफी अच्छी चॉइस हो सकता है एज कंपेयर टू दूसरी चॉइस। यहाँ पे Asus का टफ भी आ जाता है एक ऑप्शन। यहाँ पे टफ के साथ प्रॉब्लम यह कि थर्मल्स की दिक्कत है वहां पे, और बिल्ड क्वालिटी ना वो बहुत ही ज्यादा बेकार है Asus की टफ सीरीज के अंदर। तो उससे बेटर ये कि यहाँ पे आप HP Pavilion gaming के ऊपर चाहिए, ब्रांड वैल्यू और एक अच्छा एक्सपीरियंस यहाँ एक्सपेक्ट कर सकते हैं आप। लेकिन वहीं अगर किसी को 50,000 के प्राइस के अंदर एक टच स्क्रीन laptop चाहिए तो क्या यहाँ पे ideapad Flex 5, जी हाँ lenovo का एक laptop है जो कि 2 in 1 आता है और 2 in 1 category के अंदर एक काफी सही laptop है जहाँ पे आपको टच स्क्रीन भी देखने को मिलती है। काफी सारे लोगों की रिक्वायरमेंट रहती है कि उन्हें टच स्क्रीन चाहिए अलग अलग नोट्स बनाने के लिए, अलग चीजों के लिए, तो हाँ टच स्क्रीन laptop भी इस लिस्ट के अंदर, जहां पे आपको इंटेल का 11th generation Core i3 processor, 256 GB की SSD और 8 GB की रैम देखने को मिलती है। देखा तो अराउंड 48,000 के प्राइस पॉइंट के अंदर आता है। एक डिसेंट laptop है, स्पेसिफिकेशन थोड़ी सी लो मिलती है, लेकिन हाँ एक 2 in 1 और अगर हम बात करें एक टच स्क्रीन laptop के हिसाब से तो एक काफी अच्छी चॉइस है जिसके ऊपर अगर आप लोग जाना चाहते हो तो जा सकते हैं। वैसे इसके अंदर आपको 14 इंच का जो फुल HD screen होती है वो देखने को मिलती है जो कि कंप्लीट टच है, तो ये काफी अच्छी चॉइस है। और अगर आपको बिलो 50,000 में काफी अच्छा थिन एंड लाइट laptop चाहिए जो कि बहुत ही हल्का और पोर्टेबल हो और साथ ही साथ अच्छी बिल्ड क्वालिटी और परफॉर्मेंस के साथ है, HP का 15 काफी अच्छी चॉइस है। यहाँ पे आपको इंटेल का 11 जनरेशन Core i3 processor देखने को मिल रहा है, 15.6 इंच का फुल HD display देखने को मिल रहा है, 8 GB की रैम है और 512 GB की SSD देखने को मिल रही है। और सबसे बड़ी बात है कि इसका जो वेट है अराउंड 1.69 kg होता है। और एक और इंपॉर्टेंट बात यह कि लगभग 40,000 या 41,000 के प्राइस पॉइंट पे ना ये laptop है ना आपको मार्केट के अंदर देखने को मिल सकता है। 40,000 42,000 रुपीज में काफी अच्छी बाय होता है। अगर आपको थिन एंड लाइट एक ऐसा laptop चाहिए कॉलेज स्टूडेंट्स के लिए जिसे आपको बैग के अंदर डाला है, हर जगह कैरी करना है उसे, और हमेशा उसकी बैटरी लाइफ भी अच्छी आपको देखने को मिले और साथ ही साथ पतला हो और हल्का हो, ये laptop आपकी काफी ज्यादा हेल्प कर सकता है। HP का 15 laptop ये यहाँ पे थिन एंड लाइट कैटेगरी के अंदर होता है। तो दोस्तों यहाँ पे मैंने आपको जितने भी laptops के बारे में बात करी ना, सबके सब जो laptop है ना सबकी कीमत 50,000 रुपए से कम है और 50,000 के अंदर आपको हर कैटेगरी के अंदर आपको एक अच्छा laptop मिल रहा है। अगर आपको टच स्क्रीन चाहिए तो आप ideapad Flex ले सकते हो, थिन एंड लाइट चाहिए HP का ले सकते हो, गेमिंग के लिए HP Pavilion gaming है, ऑफिस वर्क के लिए dell का वोस्ट्रो हो जाता है, ओवरऑल परफॉर्मेंस चाहिए, सबसे अच्छी चीज़ चाहिए तो अविटा का भी laptop है। और ऑलराउंडर laptop यहाँ पे मैं देना चाहूँगा कि Asus के VivoBook 14 Ultra को, वो मेरे को काफ़ी पसंद आए। हालांकि थोड़ा सा महंगा लगता है 50,000 रुपये इस सेगमेंट में, लेकिन वो काफ़ी अच्छा एक ऑलराउंडर एक वेल बिल्ट laptop हो जाता है यहाँ पे। तो दोस्तों यहाँ पे सारी बातें थी laptops के बारे में जो कि बेस्ट पॉसिबल laptops अंडर 50,000 के अंदर। सबके जो लिंक्स है मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन के अंदर दे रखे हैं, आप उन्हें जाकर चेकआउट कर सकते हैं और खरीदना चाहते हो तो परचेज कर सकते हैं। वीडियो अगर आप लोगों को पसंद आए तो लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। मैं आपसे मिलता हूं नेक्स्ट वीडियो के अंदर। Good bye.